आप लोग सब बली बाती जानते हैं कि अपने हमारे सब के सर्दे पाल किसंग जी महाराज वो जंगल से जड़ी बूटिया लाते हैं और क्रोडों रोगों खोने देशी जड़ी बूटियों से दूर भगाए हैं दूसरी कली में आईर वेदिक का जिकर करते हुए कैसे वला आईर वेदिक जड़ी बूटियों से दो लाप जड़ी बूटियों से दूर भगाए हैं जीवन बरक्य लिये रोग से मुझती पावेगा एंचर तमा अन्ने रोगों को तन से दूर भगावेगा बाल क्रिशन आचारिय कीजो जड़ी बूटिया खावेगा जीवन दो लाप जड़ी बूटिया खावेगा वो उरजवन जेरा मुझती पावेगा जेरा मुझती बूटियों से लोग पेठी दवाईयों से खोट काना पारा है स्रामी राम देव दिने नेकाले नीतीते पेंडा खोट वाना है ओ पापा न्यारा है जन्न जन्नका प्यारा है श्रापान पारा है वो नारा है जेरा मुझती बूटियों से लोग पापा न्यारा है जन्नका प्यारा है जन्नका प्यारा है श्रापान पारा है वो नारा है जन्नका प्यारा है अरे विस्त मुख्यत योगी दिशिशक साथ आवेंगे स्वामी जी के नेतर दमे गरगर योग भेलावेंगे वारत को अध्यात्रमिक गुण दारी देश्वारा है वारत को अध्यात्रमिक गुण आवेंगे वो पूतीवान सब होत अलवान सबते साथे विक्षित यत बड़ा पेश बड़ारा है सामी राम देव जी में नेका ले निती दें पेंगा छुट्रमाना है योग भापा न्यारा है जन जन का प्यारा है कि में प्यारा है में आ प्यारा है देवाराना है जन का प्यारा प्यारा है सबते बड़ारा प्यारा पुण आवे योग में विक्षित यत बड़ाद है कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो में कर दो k I G क्लिवों कर MP4 लाक्ष़पस्म ए winter पेप शीब खेयन लवली गरमेन लाना पेप शीब खेयन लवली गरमेन लाना वे विद्य सीको छोड के सवद्य सीको एपनाना तूट मेट सही दंत कांती दातों को चमचाना तेश का पेशा रहे देशमें एशे कदम युठा हाद सही कहा रहे देशको पार । गूरुमीले महा इस्व τι आरियरी गरोड़ानी महावीले महा इस्वारी अजी पूंडियरी अपने नाना बंठ को पोकाना है स्वामी गाम देव जीने वेकाले नितीतें वेंडा छुचु भाडाए ले लोगु अहाँ आगाँ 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 संदुचार मचार्या आगाँ दुरसचा आगाँ आगाँ मेंदा सब्सक्तें नितीता लोक्यान चलाया है जनदो का प्यारा है संचार मचारया है उड़सचा आगाँ आगाँ दिल्ली रामिला मेदान में जो भी कुछ होया था उस समय स्वामी जी के चलनों में गए थे उस समय स्वामी जी ने उस दिन काई पहरें यह स्वामी जी की पहनाई हो ये नहीं आशिर वात दिया था कि बेटा बहुत बढ़िया वे छोटी ही नादानों में मैं बहुत कम पढ़िया लिखा हूँ जी लेकिन अंदर आत्मा की आवाज को नहीं रोशकता जैसे भी स्वामी जी के मुख से वानी निकलती है मैं अपनी कवीता में डाल देता हूँ प्रभूगी किरपा है आपका आस लोगों से बचा के और देश को रोग मुक्त बनाया है करोडों लोगों की जिंदगी बचाई है बहुत से लोग नसा छोड़ के और स्वामी जी का धन्यवाद करते हैं उनके पच्चे दुआ देते हैं कैसे बला अर। प्रोडों मानसी नसा छोड़ केरें वाई योग सर्ण में आने ते और इस अपने हिंदुस्तान में परिवर्तन आ सकता है तो कैसे आ सकता है और बारत में परिवर्तन आ रे इस संद्र का साथ ये भाए दे कुणो मारत में परिवर्तन आ रे संद्र का सकता है और बारत में परिवर्तन आ रे इस संद्र का सकता है पस्त्री का नपालबाती दे, पस्त्री का नपालबाती के, सब को फैदे, ख्वार लगे, अग्नी सार त्री बंद लगाके, जेट के रोग बगान लगे, अल्ड निच्चा उज्जाई ते, युँ आपस में बत्तंगान लगे, अनु लोम विलोम ते, वीपीरी आई रे, शरकादर दन्य डान लगे, अनु लोमे लोमे लोमे, शरकादर दन्य डान लगे, उससे साथ रिखाना खाड़ेते, भारत में बरिवरत दन्य आवे, संद का साथ दन्य डान लगे, असाथवान बरिवर दन्य डान लगे, अनु लोमे लोमे लोमे, शरकादर दन्य डान लगे, संद का साथ दन्य डान लगे, और ब्रामुरी उद्गीत करणते निराकार में घ्याल लगे आदम दे सब जीवों के अंदर वी बगवान लगे योग करेते रामुर कर्शन इसियों की सल्कान लगे चेरे पे रोनक याज आवे गरीब आदमी दनवान लगे चेरे पे रोनक याज आवे रोनक याज आवे अंदर वी बगवान लगे सुक्ष की उरसा वो बारत में सुक्ष की भी माँ ओ याले दिक्सित सब आदे बारत में आई वरत मले आवे संद्रिका साथ कि आदे और तिसरी कली में ये लिख दिया कि स्वामी जी के दिल में एक बहुत बड़ी तरप है कसक है स्वामी जी क्या करना चाते हैं क्या करने वाले हैं क्या बता बला स्वामी जी का कैना से गाम्मा में गुरकुरल खलवाना स्वामी जी का कैना से वेतिक्त्ष रॉट्स शड़क काना स्वामी जी का कैना से और योग दावाला रोग बगाना इस स्वामी जी का देना से विसल में सक्ती हो बारत रे विसल में सन्या सिद्य स्मनाने दे बारत में पलिवरत ले आवे संदे का साथ को लडण की खाथिर महा पुरुष्ट्यब आवासे राष्टर के जो देश वगत्मों मनते साथ नपावासे रिशित दयानंद के अन्याई सन्या सिटो हे पावेसे वेतिक्सिक्षा पावन दे क्वापा गुरकुल खल वावे से वेतिक्सिक्षा पावन दे क्वापा गुरकुल खल वावे से पुरुई स्वरक्ता प्यार कले, मामीर आरी अन्यकाने पे, बारत में वरिवरत लियावे, संथे का साथुआ। बारत में वरिवरत लियावे, संथ का साथुआ। इस प्रकार की रचनाए करना, आज कितना युवावर्ग में विकृतता है, दोस आये हैं फिर भी, इस युवावस्ता में इस प्रकार की कविता करना। और एक बहूत बड़ा पूर्शार्थ करके माविर जी यहां तक आये हैं। यह बहुत मेहनत करके यहां तक पहुँचे हैं। स्वाम जी का अशिरवाद इनको मिला है। यह फाल और सबजियों की रहड़ी लगाकर। इतना पुर्शार्थ करके ये प्रमात्मा ने इनको ये कला दी है ये प्रतिभा दी है ये यहां तक पहुंचे हैं मैं स्वाम जी महराज से विनम्र निवेदन करूँगा कि इनको माल्यारपन कर आशिरवाद दें आएं और इनके सभी साथियों ने बहुत ही अच्छा पुर् पुर्षान गुर्कुल कुरुक्षेत्र का नाम आप सभी आरिये बद्रफुर्शों ने सुना है वहां के संचालक आचारिये देवरजी हमारे मत्योपस्तित हैं उनसे मैं विनम्र प्रार्थना करता हूं अपने आसीसों से हमें कृतार्थ करें आचारिये देवरजी तो थी आदर्णिये सभी विद्वजन बहनोर भायो युवा बंधोर मात्रिशक्षि निसंदेहे भारत धरा ऐसी धरा रही है कि जब जब यहां पर अन्याय अज्यान अभाव और ऐसी कूरीतियां पैदा होती हैं तो भगवान की असीम कृपा होती है कि कुछ महापूरुष इस धरा पर मानवता को नई दिशा देने के लिए आते हैं और यह हर्याना की इस धरती का बड़ा गौरव है और उसमें भी जिस क्षेत्र में हम बैठे हैं आप और हम सोभाग चाली हैं के पुझ्य स्वामी रामदीव जी महराज का जनम हर्याना की इस पवित्र भूमी पर हुआ और उन्होंने जब चारों तरफ मिराशा का वातावर्ण था चारों तरफ लोग चिंति थे के अब इस देश का क्या होगा स्वामी जी ने अंगडाई ली और ने जाने कौन सी सुप प्रतिभा इनके अंदर इश्वर ने प्रदान की के भारत नहीं अपितु समुचे विश्व में एक क्रांती का सुत्रपात हो गया और पुज्य स्वामी जी महराज ने रिश्यों द्वारा जो बहुत काल पहले विद्या दी गई थी जो लुप प्राय हो गई थी पुष्टकों तक रह गई थी उस विद्या योग की विद्या को जन मानस तक पहुँचाने का एक बीड़ा उठाया और केवल योग का नहीं अपितूस के माध्यम से स्वामी जी ने भारत की समस्त ज्वलंत समश्याओं को उठाया अनेक लोगों ने कहा कि सन्यासियों का काम राजनीती में आना होता नहीं स्वामी जी राजनीती में तो गए भी नहीं लेकिन इन्होंने इस बात का बहुत अच्छी तरह पता था के जब तक भारत की राजनीती में परिवर्तन नहीं होगा तब तक भारत देश को एक नई दिशा प्राप्त नहीं हो सकती ये भी भारत का एक सो भागय रहा कि नरेंदर मोदी जैसे एक व्यक्तित्व को स्वामी जी ने उनकी पीठ को थप थपा दिया और इस देश के सामने चुनोती पूर्ण धंग से कहा कि अब इस देश की आवशक इस देश के स्वामी जीरा मैं और आपने घर में घ्यरे हुए थे यदि स्वामी जी का साथ उनको नहीं मिलता तो देश में किरांतिकारी परिवर्तन भी नहीं हो पाता है उसके पीछे स्वामी जी का बहुत बड़ा योगदान रहा और उब चारों तरफ देश में एक आशा का वातावन बन पाया है यह सब कुछ स्वामी जी के घोर परिशम का परिनाम रहा आदर्निय भाई और बेहनों स्वामी जी ने हर पहलू को चुआ है कोई ऐसा विश्य नहीं छोड़ा कि जो कमजोरी इस देश को घुन की तरह खा रही है उस कमजोरी से इस देश को उबारना है चाहे वो जैविक्रशी का कारिया हो चाहे वो गोपालन का कारिया हो चाहे वो योग विद्या का कारिया हो चाहे आईरवेद का हो भारत की सिक्षा नीती को परिवर्तन करने का कारिय हो वो मूल चीजें जिन चीजों के अभाव में देश गुलाम हुआ था हज्जारों वर्ष तक गुलामी हमें भूगनी पड़ी उन सभी बिंद्वों को स्वामी जी ने चुआ नहीं अपी तु एक आंदोलन खड़ा कर दिया कि आज चारों तरफ एक बहुत सुगंधी दायक बातावन बनने जा रहा है इसके लिए मैं समझता हूं हम सभी ने स्वामी जी का बहुत सहयू करना चाहिए और एक आज जो नया एक उद्बोधन एक नया चिंतन नई सोच और एक क्रांती का सुत्रपात किया स्वामी जी ने जिसकी बहुत महती आवशकता है वो है आचारी कुलम का आंदोलन आदर्निया भाई और बेहनों इस समय जो सबसे बड़ी गंभीर समस्या मेरे देश की है वो है युवाओं के निर्मान की बात असली चीज मानव के निर्मान की बात है बढ़िया भवन भी बन जाते हैं नहरें भी खुद जाती हैं बढ़िया रेल गाड़ियां भी चलाई जा सकती हैं कल कार खाने भी बनाई जा सकते हैं लेकिन यदि इन सब चीजों का उपयोग करने वाला मानव सही अर्थों में इन इंसान नहीं है तो इन सब चीजों का कोई मतलब रहता नहीं भाई और बेहनों ऐसे मानव का निरमान स्वामी जी करना चाते हैं कि जो सही अर्थों में भारत को एक नया क्रांतिकारी जीवन दे सकें यह बहुत बड़ी गंभीर समस्या इस समय मेरे देश की है आज मेरे देश का एक बालक सवेरे कंधे पर बसता लेकर जब स्कूल की और कदम बढ़ाता है आप सब वली भाती देखते हैं गाउं की दो सड़कें जहां पर मिली हैं वहीं पर उसे एक शराब का ठेका दिखाई पड़ता है बालक थोड़ा सा कदम आगे बढ़ाता है तो वहां पर नेरी प्राणी मुर्गे बकरे काट करके लटकाए उन सब सीनों को इदेश का बालक देखता है थोड़ा कदम आगे बढ़ाता तो नसे में चकना चूड़ लोगों को फुटपात और सड़कों पर पड़े देखता है यह जो स्थिती आज मेरे देश के बालक को मिल रही है उससे आप क्या आशा कर सकते हैं घर में आकर के वो टेली वीजन चलाता है तो आज स्थिती हमारी यह बन चुकी है कि समाचार भी इमानदारी से बहु बेटी पिता पुत्री एक जगह बैठ करके देख नहीं सकते चारों तरफ गंदगी का निरत्य दिखाई पड़ता है कोई बा चाता वहीं गंदगी जब हम बालकों को यह सब कुछ परोश रहे हैं तो उन से महापुरुष बनने की कैसे संभावना हो सकती है आज इन परिष्थितियों के साथ चारों तरफ बच्चे को चुनोती मिल रही है ऐसे समय में स्वामी जीन एक जो बीड़ा उठाया है आचार हो नहीं सकता आज ऐसे लोगों की जूरत है ऐसे मानों के निर्मान की जूरत है जो दूसरे के हरद के स्पंदन को अपने अंदर अनुभाव कर सकें आज ऐसे लोगों के निर्मान की आवशकता है जो दूसरे के दुख के आंसों को अपनी आँखों से बहाने की योग्यता प्राप्त कर सकें ऐसे मानुओं के निर्मान की आवशक्ता है जो दूसरे के घाव को अपने हरदरूपी मरम से ठीक करने की योग्यता प्राप्त कर सकें और इस दिशा में स्वामी जी का जबरदस्तिय प्रियास निस संदे हम सब के लिए अनू करनी है और इस मिशन में बहु सब के कल्यान का लिया है भारत की संस्कृति के उत्थान का लिया है वैदिक परमपराओं को बढ़ाने का लिया है रिशीद अयानंद का जो मिशन जो लुप्त प्राय दिशा में बढ़ रहा था स्वामी जी ने उसमें भी एक नया सुत्र पात किया है तो हम सब आरिये को मिल करके स्वामी जी के इस मिशन में सहयोगी बन करके आने वाली पीडियों के निर्मान के लिए कटी बद होना पड़ेगा और इसके लिए सही अर्थों में मानव के निर्मान की आवशकता है और इस मिशन के बिना वो हो नहीं सकता पंजाब जैसा प्रांध जो इस देश क सेना में सब से ज़्यादा युवाओं को देता था आज आंकडे बताते हैं कि वहां के युवक सत्तर प्रतिशत युवा आज नशे में डूब चुका है सेना में आज पंजाब का युवक नहीं भरती हो रहा क्योंकि नशे से ग्रसित हो चुका है बुराईयों ने उनको लप पेट लिया है आज हमारी युवा पीड़ी जो इस देश का भविषे है जिसके बारे में नरेंदर मोदी जी भी विश्व में कह रहे हैं कि भारत ऐसा देश जिसमें सत्तर प्रतिशत आबादी युवाओं की है लेकिन ऐसी फोज युवाओं की फोज का क्याला जो इस धरत प्रदान की जाए उनकी thinking positive कर दी जाए तो निश्चित रूप से वो हाथ जो आज विनाश का कारण बने हुए हैं वो हाथ इस देश के निर्मान का भी कारण बन चकते हैं और ये चिंतन पुझे स्वामी जी के द्वारा इस संपूर्ण भारत देश में चलेगा तो मैं आप पुझे स्वामी जी के साथ हैं ओम शांति